कब वो ने किया हम सब को परेशान डिंग डिंग वो अपनी लंबी यात्रा पर इस उमीद से निकला की धर्ती गोल है हां तो कहने ची बताओ उस आदमी का नाम क्या है हां उसका नाम कवा है क्या कहा वो कवा है एक कवा धर्ती पर अमेरिका की खोज क्यों करेगा सोरी सर वो मैंने गलती से बोल दिया अरे यह क्या कवा का जुट यही बिल्कुल सही समय है अपनी कोगा निंजा टेक्नीका होना राजमानिका अब क्या होगा वो रहे कवे तुम समझ गए न क्यों इसमें रखा डालो चारा फिर देखो बजेंगे सबके बारा मैं समझ गया बास है को अब कर तो बिल्कुल हमारे जैसे हो तुम्हारे गाहँ वाला हूं दोस्त तरा नीचे आना तो क्या बात है कोन हो तुम दिखते तो बिल्कुल कवे जैसे हो हां मेरा नाम कियो है मैं जुण से अलब हो चुका हूं तुम सब लोगों के लिए तोफा लाया हूं तोफा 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 लाया हूं वाँ खश्म तो बहुत अच्छी आ रही है यह तो दावत सा खाना है, खारे सिपाईजों निचे आजाओ खाओ को खाओ, आज ऐसा खाना खिलाया है कि नानी क्या नाना भी आदा जाएंगे अरे, यह क्या हो रहा है, लेकिन मुझे अच्छा लग रहा है होगा ख़ो खाया काम हो गया मेरे जमुरे जयाक, काम किया है? मैं और नहीं खा नहीं को सकता महाः एंचल का बाहो दोस्तों, देखो यह कौन आया है यह हमारे बड़े बास है तो मेरे सारे कव्वे दोस्तो मेरी बात ध्यान से चोच लगा कर सुनो और वही करो जैसा में क्याता हो तब माश्रे मेरे जमुरो लगता है यह सब समझ गये है कट पुतली बनाने की निंजा टेक्नीक अरे कैनीची तुम इतने डरे हुई क्यों हो डिने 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 यह क्या मुझे तोड़ा लगा है ओए हतोडी तुम्हें हैरानी हो रही होगी ना आज मैं तुम्हें खुद एक चैलेंज दे रहा हूँ आक्रमन्ट प्लीज जुक जाओ तुम्हारा जगडा सिर्फ हमारी फैमिली से है ना पर जो लोग आसपास के घरों में रहते हैं तुम उने क्यों परिशान कर रहे हो हाँ सही कहा तो ठीक है पुरानी टेक्डी के पीछे आजाओ मैं वहीं तुम्हारा इंतसार कर रहा हूँ मैं वही मिलता हूँ हेलो है हमारा ने इतनी फॉच कहां से जमा कर ली डिंग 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 अच्छा वाज तुम आ गए हदोरी यह आज कहां से आ रही है जलो हमला करो अपूद दिंग मुझे छोड़ दो छोड़ दो मुझे तुम क्या दावत में आयो जाओ काम करो ओके बस दिंग निंग चाल़ द्थे चांट हो काम मिर्ष का पाउड़ चळखनी दिंग डिंग डिंग साथ क्या हुआ देटनीक का बजगया बाजा आरह हाँ पक्रों वहाँ लेगर कई पोड़ो जाओ जाओ, भागने ना पाए वो, जाओ जाओ, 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 बाग कर जाओ निका है, हम उड़कर आ रहे है तोड़ी मुसमा पारे पिछे आ रहे है, अमीजोगा, मुझे बहुत दर लगाया, तोड़ी, क्याओ, बागो इगा निंजा, का चुपह हो तुम, इतने जल्दी भाग यहा निकलो, मैं चाथा हूँ, इगा निंजा सुनो साब, यह एक पवित्र जगा है, और यहां पर मैं रहता हूँ, इस ही वक्त यहां से चले जो अच्छा मैं समझ गया है नेकल लो यहां से अरे बच्चा अरे मत तो मत रुको मैं हुना अरे रुको अरे चलो अजर आपने गुरु को भी तो जहलो बहुत अच्छे बहुत अच्छे हतोड़ी लगे ना लगता है तुम्हें सबक सिखाना ही पड़ेगा बच्चे कॉई बच्चा अरे बच्चा आप तो कववे बी गैंग बनाकर किसी पर हमला कर सकते हैं पर अब तो सब ठीक है तर का हाल हो गया बेहाल डिंग डिंग बच्चों यह है नई मैडम इनका नाम है आईको ये आज ही हमारा स्कूल जॉइन कर रही है हेलो, गुद मॉर्निंग स्टुडे मिसाइको तो बिल्कुल परी की तरह सुन्दर है मिसाइको बिल्कुल गुलाब के फूल की तरह नाजुक और सुन्दर है मेरे मन में उनके लिए कुची कुची होता है मुझे उनसे दोस्ती करनी है, मुझे उनसे दोस्ती करनी है मिसाइको बन जो मेरी भाई को तो अब मैं बताता हूँ कि एक ट्राइंगल कैसे बनता है पहले ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे मिसाइको प्लस मैं इस इकॉल टू मेरा प्यारा घर यह अपने कैसा ट्राइंगल बना है क्या ट्राइंगल कोई कुछ भी नहीं है तो गए काम से यह क्या कर रहे हो के नीची ऐसे नहीं करते कोई बात नहीं ध्यां से देखो कैसे करते मैं दिखाता हूँ देखो पता नहीं आइको मैम को देखके सर को क्या हो जाता है हां कुछ तो गर्बर है सर को जरूर कुछ होने लगा है अच्छे युमी को दोस्तो या हूँ क्या हम उनको मिलवाएंगे वा बड़ा मजाएगा हैं मिस आइको क्या हुआ है मिस्टर काइको को मियुजिक बहुत पसंद है और आपको भी मुजिक पसंद है ना क्या कह तो काईको सर इस समय स्कूल के गार्डन में मिलेंगे, आप जा कर उन से मिल लीजे ना, अब मैं चलता हूँ मैं क्या करूँ हमेशा की तरह मुझे इस बार भी ये इरादा छोड़ना पड़ेगा काईको सर आप क्या छोड़ने की बात कर रहे हैं काईको सर आप यहां इतने उदास क्यों बैठे हैं मैं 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 वो बस सर तो बगरी की तरह मैमे कर रहे हैं काईको सर आप चानते हैं आप की ही तरह मैं भी बहुत चाहती हूँ क्या आप चाहती है मुझे यकीन होता जब मैंने इस बारे में सुना तो मैं दोरी चली आई दोरी चली आई? कहिए सपना तो नहीं है ना, मेरी तो निकल पड़ी आप भी बहुत पसंद करते हैं ना? बहुत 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 ज़्यादा क्या बात है, मुझे ना लोरी बहुत पसंद है क्या मतलब वो लोरी जो बच्चों को सुनाने के लिए गाते हैं? मैं भी हमारे बच्चों को वो लोरी सुना कर सुला दिया करूँगा चलो दोस्तों, अब हमें अगला काम करना है आईको मैडम अभी वो बिल्कुल अकेली है, मैं जाकर उससे अपने मन की बात कह देता हूँ आईको मैडम क्या, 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 क्या मुझे से शादी करो गया? मिस आईको इस करण्टम कैसे बचाए क्योंकि हम जानते थे कि मिस आईको म्यूजिक को बहुत पसंद करती है इसलिए हमने जान बुच कर उन्हें सर के पास भेजा और फिर बाद ने कैनीची, सर मिस आईको को सच में पसंद करते हैं तुम्हें उनकी भावनाओं का मजाक नहीं उडाना चाहिए साथ ही तुम ये भूल रहे हो कि जो तुमने किया है उसके लिए तुम्हें कल अपने सर से डांट जरूर पढ़ने वाली है तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था केनीची हाँ सच में? हतोरी किसी तरह मुझे डांट खाने से बचा लो इससे ज़्यादा तो मुझे सर की परवा हो रही है तुम लोगों को उनके साथ ऐसा मजाक नहीं करना चाहिए था ये बिल्कुल गलत बात है वो रही में साइको जा कहते हो हाँ दोड़ी आईको माडम सच में बहुत सुन्दर है उन्हें देखकर सर तो क्या कोई भी उन्हें पसंद करने लगेगा ये सच में बहुत प्यारी है वो एक गलत फैमी थी मुझे उस समय अपने होश में रहना चाहिए था आईको माडम आप आप से मिलकर मुझे बहुत अच्छा लग रहा है याबाश अताड़ी आज बात बना देना अरे मुझे याद आया मैंने सुना था आज साइनस लेब में आपके साथ कुछ प्रालम हो गईती आपके जैसे बड़े दिलवाले और महनती टीचर से मिलकर क्या कहूं मेरी जिंदगी तो जैसे सफल ही हो गई यहां आपने मुझे मेहनती टीचर कहा? हाँ अच्छा आप में साइको चलिए अब कर स्कूल में मिलेंगे अब मैं चलता हूँ मेहनती टीचर अब मुझे वो ही बन कर दिखाना पड़ेगा बाई बाई टाचा शुक्रिया तोरी तुमने मुझे कल की डांट से असानी से बचा लिया हाँ कैनीची काश मेरी इस कोशिश से उनकी उदासी भी खत्म हो जाए अच्छा तो बच्चों तुम सब ये ट्राइंगल वाला सवाल अच्छी तरह से समझ गये हो ना जिसे बिल्कुल समझ में नहीं आया वो अभी मुझे से पूछ सकता है पूछो मैं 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 पूछ में चाहता है चलो चलो जल्दी जल्दी करो आइको मैड़म मैं पूरी मेनद से अपना काम कर रहा हूँ आपको शिकायत नहीं होगी अरे काईको सर ये किस बारे में बात कर रहे थे उदास इंसान उदासी ही बाटता है इसलिए कोशिश करने चाहिए ऐसे इंसान की उदासी किसी तरह खुशी में बदल सकें डिंग डिंग रेस कबूतरों की डिंग डिंग तो बच्चों ये तैय हो गया है कि हमारे स्कूल की तरफ से इस बार बॉइस पीजन रेस में कैनेची और अमारा हिस्सा लेंगे और रेस जीत कराएंगे तो इसे के साथ मैं कहना चाहूंगा अल दे बेस्ट बच्चों ये कबूतरों की रेस होती है जिसमें उन्हें बहुत दूर छोड़ा जाता है फिर भी वो अपने पिंजरे में वापस आ जाते हैं जो कबूतर पहले आता है वही विजेता कहलाता है ओ बेचारा मेरा कबूतर हीका गिरी हमारी नाक मत कटवा देना दम लगा कर उड़ना मेरी बात सुन कबूतर तुझे किसी भी हाल में केनीची के कबूतर से हारना नहीं है इसलिए खिला पिला कर मैं तेरी सेथ बना रहा हूँ वाँ क्या बात है देख ले वाँ क्या बात है बहुत बढ़िया अब मैं जाओंगा हतोडी अगर हम सब साथ में चलेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा हतोडी ये पिजिन टाइमर है सारे पार्टिसपेंस ने टाइमर्स मैच कर लिये है और जब कबूतर वापस आएंगे तो हमें उनके पंजे में बंधे काट को इस टाइमर पर डालना होगा ताकि हमें पता चल सके कि कबूतर को वापस आने में कितना समय लगा फिर उसी के हिसाब से विनर और रैंकिंग का पैसला किया जाएगा अच्छा कैनीशी तो अब मैं समझ गया कि ये रेस किस तरह से होती है देखो तोड़ी अमारा तो जा चुका है मैं भी जा रहा हूँ उम्मीद करता हूँ अमारा आज ऐसी कोई गड़बर ना करे जो उसे नहीं करनी चाहिए मैं तुम सब को खा जाऊंगा दीनिंग मुझे मालूम था ये ऐसा ही करेगा तुम्हारी एक है जिसे मज़ा किताता हूँ ये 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 खुरा सबार जल्दी उड़ जल्दी उड़ जा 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 आजमार के गिरा जाडियों में अक्ता अमारा तुम इतनी बेकार की टेक्नीक इस्तिमाल करते हो तुम्हें शर्म नहीं आती अपनी चाला क्या बद कर दो वे लेक्टर बाद में जाड़ो पहले नीचे तो उतारो तुमने जो किया ये उसी का फल है अब लटके रहो शिंजर चलते हैं अरे लेकिन तुम लटकों के तब देख लूँगा जीदि अब वो सीधे स्कूल की तरफ जा रहे हैं अरे ये क्या ऐसा नहीं होना चाहिए ओ नहीं बारिश की वज़े से कबूतर यहीं कहीं छिप गए हैं दिंगे ने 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 मैं इतनी जल्दी हार मानने वालों में से नहीं हूँ है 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 चलो कामागीरी अब तू माजा दो अब तू मैं फॉर्स प्राइज जीतने से कोई नहीं रोख सकता उड़ जा हाल्द बाल्द में बाल्द बाई वह रहा कबूतर अरे सिर्फ एक कबूतर ये तो जरूर अमारा का कबूतर है वो कुछ गड़ बढ़ कर रहा है हमें एक बार फिर से उसे सबक सिखाना पड़ेगा समझ गया कोई प्रीड़तर कुई आरहा द्लें अर्वा शिशी मानू पहले तुम जाओ ठीक है ओके दोडी, जाज़ा निकलने की निंजा टेक्निक कबड़ी, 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 कबड़ी मैं तुम्हारी मदद करने हा रहा हूँ कबड़ी, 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 कबड़ी दिनिंग, हमें कुछ तो करना होगा, शिशिवानू, शिंजो, इन पर एक साफ निंजा टेकनीक इस्तेमाल करो, चलो! अपना काम बन गया, दिनिंग, अब मैं जाल कारता हूँ, दिंग, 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 जल्दी उड़ो, हार नामत मेरे दोस्त, तम जीत करी आना मेरे दोस्त, एक कबूतर यहां आए, यह तो कामागीरी है, अमारा का कबूतर, बहुत बढ़िया, अरे वा, यह तो केरीची का कबूतर है, हिकागीरी, तुम्हें जीतोगे, बस थोड़ा और जल्दी उड़कर आजाओ, अरे लेकिन सर, मेरे बात तो सुनिए, मेरा कबूतर यहां सबसे पहले पहुचा है, लेकिन बेटा, जेजिस का फैसला तो पीजिन टाइमर पर हुई, आखरी रिकॉर्डिंग के हिसाब से सबको रूल्स हमेशा मानने चाहिए, यह बहुत जरूरी है, लेकिन कोगा निंजा हमेशा उन रूल्स को तोड़ने में लगे रहते हैं, सही कहा, डिंग डिंग